हिंदू धर्म में संकटमोचक हनुमान जी की पूजा पाठ करने का बहुत अधिक महत्व है। bada mangal पर हनुमान जी की विधान से पूजा करने पर लोगों को जीवन में आने वाले कष्टों से निजात मिलती है, साथ ही सभी मनोकामनाएं जल्द पूरी हो जाती है। ऐसे में हनुमान जी की पूजा अर्चना के लिए मंगलवार का दिन काफी शुभ माना जाता है। ज्येष्ठ मास के मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा का बहुत ज़्यादा महत्व माना गया है, क्योंकि इसे bada mangal के नाम से जाना जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन हनुमान जी का व्रत करने और विधि विधान से पूजा करने से bajrangbali जल्दी प्रसन्न होते हैं और उनकी अपने भक्तों पर विशेष कृपा बनी रहती है। bada mangal के दिन bajrangbali की पूजा करने से साधक को सुख और समृद्धि मिलती है, साथ ही जीवन में आ रही परेशानियां आसानी से दूर हो जाती हैं। शास्त्रों में कहा गया है कि bajrangbali की कृपा पाने के लिए इस दिन किए गए उपायों से विशेष लाभ मिलता है। bada mangal पर करें ये खास उपाय। माना जाता है कि इस दिन हनुमान जी की पूजा के इस उपाय को करने पर लोगों को जल्द उनकी कृपा प्राप्त होती है। इसलिए bada mangal महापर्व के मौके पर बजरंगी का आशीर्वाद पाने के लिए तन और मन से पवित्र होकर लाल रंग के ऊनी आसन पर बैठकर हनुमान चालीसा का सात बार लगातार पाठ करें। bada mangal पर हनुमान जी से मनचाहा आशीर्वाद पाने के लिए उन्हें सिंदूर का चोला और लाल रंग के फल और प्रसाद के रूप में फल भी चढ़ाएं। इसके बाद शुद्ध घी का दिया जलाकर देसी घी से बने हुए बूंदी का प्रसाद जरूर चढ़ाएं। इसके बाद सुंदरकांड का पाठ करें। bada mangal पर अगर आप बजरंगी की विशेष कृपा पाना चाहते हैं, ऐसे में आप हनुमान जी की पूजा करने के दौरान मीठा पान चढ़ाना बिल्कुल न भूलें। हिंदू धर्म के अनुसार मान्यता है कि हनुमान जी की पूजा में मीठे पान का चढ़ाने पर लोगों के जीवन में हमेशा मिठास बनी रहती है और लाइफ में रुके हुए सभी काम बिना किसी परेशानी के पूरे हो जाते हैं। जिस किसी को नौकरी में सैलरी या प्रमोशन नहीं मिल रहा हो, वो सुबह स्नान करने के बाद हनुमान जी के मंदिर में जाएं और bajrangbali की मूर्ति से सिंदूर लेकर सीता माता के चरणों में लगाएं। इस काम को करने से आपकी तरक्की के लिए बहुत ही फायदेमंद माना गया है। bada mangal की पूजा में इन बातों का रखें ध्यान। bada mangal महापर्व पर तन और मन से पवित्र होकर ही bajrangbali की पूजा करनी चाहिए। इस दिन भक्त को ब्रह्मचर्य का पूरी तरह से पालन करना चाहिए। इसके अलावा bada mangal के पर्व पर व्रत रखने वाले शख्स को अपने मन में किसी भी तरह के गलत विचार नहीं लाने चाहिए।
साथ ही नहीं नशे से जुड़ी चीजों का सेवन करना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार बड़ा मंगल के पर्व पर हमेशा भक्तों को हनुमान जी की प्रतिमा की पूजा करनी चाहिए, जबकि कुछ लोग उनकी तस्वीर की पूजा करते हैं। ऐसा बिल्कुल भी न करें। साथ ही उन फोटो की बिल्कुल पूजा न करें जिसमें वो अपनी छाती चीर रखी हो। मान्यता है कि मंगलवार को बंदरों को केले खिलाने से bajrangbali की कृपा मिलती है। बड़े मंगल पर 21 केले लेकर bajrangbali को भोग लगाएं और उसके बाद प्रसाद के रूप में बंदरों को खिला दें। प्रेम से बोलो जय श्री राम। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद मित्रों।